वेलकम तो सबूरी किचेन प्रेंड्स आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी और डिलिशेस आटा गार्लिक ब्रेड और साथ ही चीज सॉस बनाएंगे वो भी बहुत आसान तरीके से तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं सबसे पहले हम गार्लिक बटर तेगार करेंगे इसक कटी हुई भरी धन्या की पत्तियां डालकर मिक्स करेंगे सारी चीजों को मिलाएंगे तो लीजिए बहुत बढ़ियां स्वादिश गार्लिक बटर बनकर तयार है अब हमें से साइड में रखते हैं गार्लिक ब्रेट के लिए डो तयार करना है इसके लिए हमने करीब देड कप यहों का अटा लिया है बढ़ियां साथ टेस्ट आ जाए इसके लिए हम मिलाएंगे एक चम्मच चीनी स्वादनुसार नमा गार्लिक पेस्ट और गेनो और आधा कप दही ब्रेट फूली फूली बने इसके लिए एक चम्मच बेकिंग और आधा चम्मच सोड़ा भी मिल करेंगे जितना पानी आवश्चक हो उतना हम यूज करेंगे और एक सॉफ्ट सा डो बना को तयार कर लेंगे एक चम्मच गार्लिक बटर डाल कर डो को अच्छी तरह से चारो तरफ गुमा लेंगे ऐसा करने से गार्लिक बटर उपरी सर्फेस में चिपक जाएगा और डो स् से सैट हो जाए चीज सॉस बनाने के लिए एक हीटिंग पैन में एक कप दूद लिया है तुरंथी एक टेबल स्पून पाउन फ्लर डाल कर अच्छे से मिला लेंगे क्योंकि दूद गरम होने पर पाउन पोर अच्छी तरह से मिक्स नहीं होगा तो अब हम लगातार इसको चलाते हुए रुख करेंगे दो मिनिट बॉइल होने पर इसमें मिलाएंगे एक चीज स्लाइस आप किसी भी प्रकार का चीज इस्तमार कर सकते हैं दूद गरम है इसलिए चीज बहुत आसानी से बहुत जल्दी मेल्ट होकर मिक्स हो जाएगा अब इसमें थोड़ा सा चीली मिला लेते हैं तो बस इसको भी मिला लेंगे हमारा बहुत ही बढ़िया सा स्मूथ सॉलेशन बनकर तयार हो गया है बहुत ही स्वादिश चीज सॉस को अब हम एक बोल में ट्रांसफर करके अलग रख लेते हैं गार्लिक ग्रेट को हम बेक करके बनाएंगे इसके लिए बेक तो अब चलते हैं डो की तरह डो अच्छे से फूल कर सॉफ्ट हो गया है अब हम इसको थोड़ा मसल कर स्मूथ करेंगे डो अब ब्रेट बनाने के लिए बिलकुल उपयोगत है तो चलिए हम इसके छोटे छोटे पार्ट डिवाइट कर लेंगे और इसके गोला कार भाग कर बालेंगे अब गोल भागों को बॉल की तरह रेडी करेंगे इन गोलयों का साइज हम थोड़ा पड़ा ही रखेंगे क्योंकि गारलिक बेड़ हमें बहुत पतली नहीं बनाना है अब इस निसे एक गोला कार भांप को सुखा आटा लगाकर छपाती की तरह बेड़ेंगे सर्फेस को कबर करेंगे चपाती के आधे पोर्शन में हम ग्रेटेट चीज को पूरी तरब फेलाएंगे चपाती के साइट बाग को हम च्छोड़ देंगे थोड़े से बॉइल कौन को भी डाल कर ठोड़ा फेला लेंगे अब चिली फ्लेक्स भी spread करेंगे चपाती के सारे किनारे के भाग में हम इस तरह से पानी अपलाई करेंगे चपाती को fold करेंगे और इस तरह से सारे sides को चिपकाएंगे पानी की वज़े से असानी से चिपक जाएंगे अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो अंदर की सामगरी बहार आ सकती है इसी तरह से हम सारी चपातियों को तयार कर लेंगे बेक करने के लिए अब हम इने बेकिंग ट्रे में रखेंगे इसमें बड़ा साइज होने की वजह से सिर्फ दो ही गार्लिक ब्रेट बन कर तयार रह सकती है अब हम इसमें उपर से नाइफ से लंबाई में कट लगा लेंगे और डीप कट नहीं करेंगे नहीं तो फिर मटेरियल भार आ जाएगा तो ऐसा करने से हमें गार्लिक ब्रेट को कट करने में बहुत असानी होगी अब इसके उपर हम मेल्टेट बटर लगा कर पूरा सर्फेस को कवर करेंगे बहुत ही बढ़ियां से फ्लेवर के लिए और्गेनो स्प्रेट करेंगे अब उपर से थोड़ा चिली फ्लेक्स भी डाल लेते हैं बेकिंग ट्रे को अब हम 15 से 20 मिनिट के लिए 200 डिग्री सेंटिग्रेट पर बेक होने के लिए रखेंगे बहुत ही बढ़ियां सी गार्लिक ब्रेट बन कर तो त्यार हो गई है इसमें अब हम उपर से तुरंत ही गार्लिक बटर अपलाई करेंगे ऐसा करने से उपर की लेयर हार्ट भी नहीं होगी और शाइन भी आ जाएगी तो देखिए बहुत आसान तरीके से हमारी बहुती डिलिश्यस हेल्दी गार्लिक ब्रेट बन कर तियार हो गई है साथ ही हमने चीज सॉस भी बनाया है तो बस अब डॉमिनोस को भूल जाएए बस घर में ही आसान तरीके से गार्लिक ब्रेट बनाये गार्लिक ब्रेट को पीसेस में कट कर लेंगे अब हम इसको चीजी डिप के साथ सर्व करेंगे एंजॉय हेल्दी गार्लिक ब्रेट स्टे तुने वर सम अमेजिंग रेसिपी इन फूचर थैंक्स वर वाचिंग